यह है गाइस 2024 की newly updated Bajaj Pulsar 150 twin disc OBD2 E20 model. आज मैं इस बाइक का फुली डिटेल्स में रिव्यू करने वाला हूँ। सो आज हम बात करेंगे इस बाइक के जो है न्यू अपडेट्स एंड फीचर्स के बारे में, साथ ही में प्राइस बढ़ने के बाद अब इस बाइक की ओवरऑल ऑन रोड प्राइस क्या है, माइलेज कितने देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सारी जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में देने वाला हूँ। Before we start this review special thanks to Vetran Bajaj. अगर आपको बजाज का कोई भी प्रोडक्ट देखना है तो शोरूम के सारे कॉन्टैक्ट एंड डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। So we can start this review. तो स्टार्ट करते हैं वॉक अराउंड से। एक बार आप इस बाइक का फ्रंट लुक चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप के इसका फ्रंट लुक है। साइड लुक अगर हम बात करें तो कुछ ऐसे इसका साइड लुक है। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो फ्रंट में इस बाइक का ट्रांसपेरेंट वाइजर है जो कि आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ मिलता है, जो कि फाइबर बॉडी का है। एंड साइड में इसके नट बोल्ट से यहाँ पर आप देख लो। जहाँ पर बात की जाए साइड ग्राफिक्स की तो साइड में अभी आपको red and carbon fibre touch के ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि इस बाइक को काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लुक देते हैं। साइड में इसके हेलोजन पायलट लैंप से, बाकी बीच में आपको बजाज का लोगो मिलता है। यहाँ पर आप देख लो। इंडिकेटर्स की अगर हम बात करें तो साइड में इसके हेलोजन बल्ब इंडिकेटर से कुछ इस टाइप से जो है ऑन होते हैं। जहाँ पर बात की जाए हेडलाइट की तो इसके फ्रंट में आपको मल्टी रिफ्लेक्टर हेलोजन हेडलाइट का सेटअप मिलता है। तो नाइट के अंदर इस हेडलाइट की विजिबिलिटी आपको काफी हद तक अच्छी देखने को मिल जाएगी। हेडलाइट की बीम एक बार आप देख लो, कुछ इस टाइप की इसकी बीम है। इस बाइक के फ्रंट में आपको 37 mm डायमीटर के टेलीस्कोपिक फोर्क सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। तो खराब रास्तों के ऊपर ये आपको काफी हद तक अच्छा कंफर्ट देने वाले हैं। सस्पेंशन के साइड में इसके रिफ्लेक्टर से, जो कि सेफ्टी वाइज बहुत ही अच्छी बात है। बाकी बीच में लगेगी नंबर प्लेट। मडगार्ड की अगर हम बात करें तो मडगार्ड के ऊपर कार्बन फाइबर टच के ग्राफिक्स है एंड यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर की फिनिशिंग मिलती है। ड्यूअल टोन कलर के साथ इस बाइक का मडगार्ड है। मडगार्ड का लुक एक बार आप देख लो। तो फाइबर बॉडी के साथ इस बाइक का आपको मडगार्ड मिलता है। अभी हम बात करते हैं इसके टायर्स के बारे में तो इसके फ्रंट में आपको 90 बाई 1917 के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 17 इंच ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स के साथ आते हैं। एक बार आप इसके एलॉय व्हील्स का लुक चेकआउट कर लो, जिसके ऊपर रेड कलर के स्टिकर से, जो कि भाई देखने के लिए काफ़ी अच्छे लगते हैं। फ्रंट टायर की विड्थ की अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है, यहाँ पर आप देख लो। अभी हम बात करते हैं इसके ब्रेकिंग के बारे में तो इसके फ्रंट में आपको 280 mm का डिस्क मिलता है, जो कि आता है एबीएस के साथ में। ये इसके एबीएस की रिंग है और साइड में इसके कैलिपर से मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक के आपको साइड मिरर्स मिलते हैं। एक बार आप इसके साइड मिरर्स का लुक चेकआउट कर लो, कुछ इस टाइप के इसका ओवरऑल लुक है। इस बाइक के अंदर आपको clip on war type handle bar का सेटअप मिलता है, जो कि मैट ब्लैक कलर का है। हैंडल बार का लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। बार एंड सापर में मेटल बॉडी के साथ मिलते हैं। बाकी ये इस बाइक के ग्रिप, इस बाइक का क्लच जो है दोस्तों काफी ज्यादा लाइट वेट है। पहले अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको यहाँ पर न्यूली अपडेटेड पासिंग स्विच मिलता है and low beam high beam switch है। अभी आपको यहाँ पर न्यूली अपडेटेड मोड का बटन मिलता है, जिसकी मदद से यहाँ पर आप इसके मीटर कंसोल को ऑपरेट कर सकते हैं। नीचे में turn indicator switch and on switch. Matte black colour के साथ इस बाइक का हैंडल बार है। हैंडल बार का लुक एक बार आप देख लो।
बाकी उसी टाइप के bar ends, accelerator, brake lever, engine kill switch and नीचे में इसका सेल्फ स्टार्ट स्विच है। तो गाइस अभी हम बात करते हैं इस बाइक के की के बारे में। तो यहाँ पर आपको सिंपल सी की मिलती है। की के ऊपर कोई भी बजाज का लोगो नहीं है। बाकी ये इसका की पॉइंट। मीटर कंसोल के साइड में जो है कार्बन फाइबर टच के ग्राफिक्स है, यहाँ पर आप देख लो। दूसरे अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको यहाँ पर newly updated digital meter console का सेटअप मिलता है। यहाँ पर न्यूट्रल की लाइट, एबीएस की light, check engine light, side में टर्न इंडिकेटर की लाइट एंड नीचे में इसकी हाई बीम पासिंग की लाइट है। साइड में इसका आरपीएम मीटर, नीचे में इसका डिजिटल फ्यूल गेज, ऊपर में इसका टाइम क्लॉक, साइड में इसका speedometer, Bluetooth connectivity, odometer, trip meter, नीचे में रिफ्यूल की इंडिकेशन है। और भी फीचर्स की अगर हम बात करें तो जैसे मैं यहाँ पर मोड के बटन को प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर आपको एबीएस स्कैन एरर की इंडिकेशन, रिफ्यूल की इंडिकेशन, एंटर सेटिंग्स, बाइक का यूजर नेम, यहाँ पर trip A, initial fuel economy, distance to empty feature, साथ ही में average fuel economy, trip B, average fuel economy B, enter warnings, कुछ इस टाइप के इसके फीचर्स मिलते हैं। तीसरे अपडेट की अगर हम बात करें तो भी आपको यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, जिसके अंदर आप call, SMS alert, smartphone battery indication, network range, कुछ इस टाइप के इसके फीचर्स देख सकते हैं। साथ ही में दोस्तों चौथे अपडेट की अगर हम बात करें तो अभी आपको यहाँ पर यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिलता है, तो ट्रैवलिंग करते समय आप अपना स्मार्टफोन आराम से चार्ज कर सकते हैं। फ्यूल टैंक की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको 15 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है। टैंक कैप के ऊपर E20 सपोर्ट की बैजिंग है। अभी से बाइक 20% इथेनॉल एंड 80% पेट्रोल से चलेगी, तो E20 फ्यूल को ये बाइक सपोर्ट करती है। सिल्वर फिनिशिंग के साथ इस बाइक का फ्यूल कैप है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ इस बाइक का आपको फ्यूल टैंक मिलता है। टैंक के ऊपर रेड कलर के ग्राफिक्स है, जो कि इस बाइक को काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लुक देते हैं। एंड टैंक के बीच में इसका टैंक पैड है। फ्यूल टैंक का साइड लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप के इसका ओवरऑल लुक है। पांचवें अपडेट की अगर हम बात करें तो साइड में अभी आपको पल्सर की ब्रांडिंग मिलती है, जो कि आती है सिल्वर फिनिशिंग के साथ में। यहाँ पर red and carbon fibre touch के ग्राफिक्स है। टैंक के साइड में अभी आपको न्यूली अपडेटेड 150 के ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि इस बाइक को काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लुक देते हैं। फ्यूल टैंक का साइड लुक एक बार आप देख लो। सीट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको स्प्लिट टाइप सीट मिलती है, जो कि इसकी कुशनिंग जो दोस्तों काफी अच्छी है। बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल इस बाइक की सीट है। रियर वाली सीट की भी कुशनिंग काफी अच्छी है। 785 mm इसकी सीट हाइट है। सीट का साइड लुक एक बार आप देख लो। तो स्टार्ट करते हैं इसके रियर से। तो रियर में इसके स्प्लिट टाइप ग्रैब हैंडल से, जो कि आपको मेटल बॉडी के साथ मिलते हैं, तो काफी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ इस बाइक का काउल है, जिसके ऊपर आपको 150 के ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि red, white and carbon fibre touch के साथ आते हैं। तो भाई कुछ इस टाइप के इसका ओवरऑल काउल है। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के रियर लुक के बारे में। तो कुछ ऐसे इसका ओवरऑल रियर लुक है। तो स्टार्ट करते हैं इसके रियर से। तो रियर में आपको स्प्लिट एलईडी टेल लाइट का सेटअप मिलता है एंड साइड में उसी टाइप के इसके हेलोजन बल्ब इंडिकेटर से।
बीच में इसके नंबर प्लेट की लाइट है, बाकी बीच में इसका रिफ्लेक्टर है और बीच में लगेगी नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। रियर मडगार्ड की अगर हम बात करें तो मैट ब्लैक कलर के साथ इसका मडगार्ड है, जो कि आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। स्टार्ट करते हैं इस बाइक के साइड लुक से, तो कुछ इस टाइप के इसका ओवरऑल साइड लुक है। तो स्टार्ट करते हैं इंजन के फ्रंट से। तो इंजन के फ्रंट में इसका catalytic converter and oxygen sensor का पाइप है। यहाँ पर आपको ड्यूअल हॉर्न का सेटअप मिलता है। नीचे में इसका इंजन काउल है, जिसके ऊपर red and carbon fibre touch के ग्राफिक्स है। टोटल 165 mm तक का यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। सेफ्टी के लिए साइड में इस बाइक का क्रैश गार्ड है, जो कि आपको मिलता है मेटल बॉडी के साथ में। तो काफी अच्छी खासी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। अभी हम बात करते हैं इसके इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको 149.5 सीसी का single cylinder four stroke two valve DTSI twin spark OBD two E twenty F engine मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 14 PS की पावर और 13.25 Nm तक का टॉर्क। इंजन के ऊपर DTSI की ब्रांडिंग है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ इस बाइक का आपको इंजन मिलता है। एंड यहाँ पर इसका गियर मैनुअल है। Total five speed gear box setup के साथ बाइक आती है। साइड में इसके एडजस्टेबल राइडर फुटरेस्ट है, जो कि आपको रबर पैडिंग के साथ मिलते हैं। एंड ये इसके एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट है। नीचे में इस बाइक का single stand and double stand है, जो कि आपको मिलता है side stand engine cut off sensor के साथ में। तो सेफ्टी वाइज ये फीचर बहुत ही अच्छी बात है। एक बार इसके साइड पैनल का लुक चेकआउट कर लो, जिसके ऊपर कार्बन फाइबर टच के ग्राफिक्स है। एंड ये इसके एयर वेंट्स है। एंड यहाँ पर जो है मैट ब्लैक कलर की फिनिशिंग है। एंड ये है इसके साइड पैनल का लॉक। तो फाइबर बोर्ड के साथ इस बाइक का आपको साइड पैनल मिलता है। सस्पेंशन की अगर हम बात करें तो इसके रियर में आपको Nitrox twin shock absorber with gas filled canister suspension का सेटअप मिलता है। तो खराब रास्तों के ऊपर ही आपको काफी हद तक अच्छा कंफर्ट देने वाले हैं। इस बाइक के अंदर आपको ओपन चेन कवर सेट मिलता है, जो कि फाइबर बॉडी का है। एंड नीचे में इसका बॉक्स टाइप स्विंग आर्म है, जिसके ऊपर टायर प्रेशर की इंफॉर्मेशन है। एंड ये इसका चेन एडजस्टर है। साथ ही में दोस्तों सेफ्टी के लिए साइड में आपको साड़ी गार्ड मिलता है, जो कि मेटल बॉडी का है। तो भाई काफी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। अपोजिट साइड की लुक की अगर हम बात करें तो अपोजिट साइड से इस बाइक का सेम ही लुक है। यहाँ पर आप देख लो, साइड में उसी टाइप के इसका फ्यूल टैंक है, जिसके ऊपर पल्सर की ब्रांडिंग एंड रेड कलर के ग्राफिक्स है। एंड साइड पैनल भी इसका ओवरऑल सेम ही है। अपोजिट साइड से इंजन का लुक एक बार आप देख लो, जिसके ऊपर DTSI की ब्रांडिंग है। यहाँ से आप इसके इंजन ऑयल को फिलअप कर सकते हैं एंड यहाँ से आप इसकी ऑयल की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। बाकी इंजन गार्ड इसका ओवरऑल सेम ही है। ये इसके ब्रेक लीवर्स, साइड में adjustable rider and adjustable pillion footrest है। एग्जॉस्ट की अगर हम बात करें तो फुल्ली मेटल बॉडी के साथ इस बाइक का एग्जॉस्ट है, जो कि मैट ब्लैक कलर का है। एग्जॉस्ट की साइड की प्लेट भी आपको मेटल बॉडी के साथ मिलती है। एग्जॉस्ट का लुक एक बार आप देख लो।
ब्रेकिंग की अगर हम बात करें तो इसके रियर में आपको 230 mm का डिसीडर मिलता है, जो कि आता है आरएलपी प्लेट सेंसर के साथ में। तो रियर में आपको कोई भी एबीएस नहीं मिलता है। एंड सेम इसका स्विंग आर्म में। टायर साइज की अगर हम बात करें तो इसके रियर में आपको 120 बाई 18 17 के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 17 इंच ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स के साथ आते हैं। एक बार इसके एलॉय व्हील्स का लुक चेकआउट कर लो, जिसके ऊपर रेड कलर के स्टिकर है। रेयर टायर की विड्थ की अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है, यहाँ पर आप देख लो। तो गाइस इस बाइक के सारे अपडेट्स इस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं। माइलेज की अगर हम बात करें तो ये बाइक आपको 46 के एमपीएल तक का माइलेज देगी। टॉप स्पीड की अगर हम बात करें तो ये बाइक आपको 125 प्लस की एमपीएस तक की टॉप स्पीड देगी। इसके बेसिक बॉडी डायमेंशंस एक बार आप डिस्प्ले के ऊपर देख लो। वन लैख सेवनटीन थाउजेंड इसकी एक शोरूम प्राइस है। अगर आपको अपने सिटी की ऑन रोड प्राइस जाननी है तो वीडियो के नीचे जरूर एक बार आप कमेंट कर लेना। अभी जो आप इसका एग्जॉस्ट नोट सुन लो।